तो आप देख रहे हैं kitchen with kousar और kitchen with kousar में आज बहुत ही मज़ेदार सी momos की chutney बनने लगी है और वो भी मेरे स्टाइल में। तो सबसे पहले मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको खुश खुर्रम रखे, खुश आबाद रखे। अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिलता रहे। तो चलिए ये स्टार्ट करते हैं।
एक मैंने पैन ले लिया है और पैन में डाल देंगे एक कप पानी। एक कप पानी हो, इससे ज़्यादा ना हो। और इसमें डाल देंगे, मैंने ये दो दो पीस कर लिए हैं, चार टमाटर लिए थे तो इसके मैंने यानी कि आठ पीस कर लिए हैं। तो इसका जब छिलका नरम पड़ जाएगा तो इसको हम निकालेंगे और टाइम मैं बता दूंगी कि कितना टाइम लगेगा। तो सबसे पहले इसको उल्टा करके रख दें ताकि स्किन उतर जाए। और ये मिर्चें ली हैं, ये ली हैं मिर्चें लंबी वाली, छोटी या बड़ी आप ले सकते हैं। तो मैंने ली हैं दस बारह, तो ये इसमें डाल दें। और इसको मैंने कवर कर दिया था पाँच से दस मिनट के लिए। तो पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और लो फ्लेम पे आपने इसको कवर करना है और छिलका बहुत आराम से इसका उतर जाएगा। तो इस तरीके से इसका छिलका आप पहले उतार लें। सबका छिलका उतारना बहुत ज़रूरी है, छिलका नहीं होना चाहिए इसमें। और आप पानी की क्वांटिटी भी देख सकते हैं, इसमें पानी खुश्क हो गया है, हल्का फुल्का बस पानी रहना चाहिए। तो इन सबको मैं निकाल के ग्राइंड कर लूँगी एक जार में डाल के। तो जार में डाल के ग्राइंड करने के बाद मैं आपको बताऊँगी क्या करना है। फिर से मैंने एक फ्राई पैन लिया है और फ्राई पैन में डाल दिया है मैंने ऑयल। ऑयल डाला है मैंने थ्री टेबल स्पून। और ये दस बारह कलियां थी लहसुन की, इनको चॉप कर लिया है। बहुत अच्छा जायका देना है तो आपने लहसुन का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। तो इसको हल्का सा बस फ्राई करना है एक से दो मिनट। तो जैसे ही ये फ्राई होगा इसमें हम डाल देंगे chutney जो हमने ग्राइंड की हुई थी। तो इसमें chutney डाल के इसमें कुछ हम डाल देंगे नमक वन टीस्पून या इससे थोड़ा सा कम। अब डाल देंगे शुगर वन टेबल स्पून। शुगर डालने के बाद वन टेबल स्पून इसमें हम केचप डाल देंगे। इसका बहुत अच्छा सा जायका और फ्लेवर आता है जब चीनी और केचप डालें इसमें हम। तो इसको डाल के हम इसको मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे हम सिरका वन टेबल स्पून, इस तरीके से आप इसमें डाल दें और इसको हम मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट इसको पकाएंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो जाएं और जायका बहुत अच्छा सा आ जाए। ये मोमो के साथ खाई जाती है, जो momos बनाए जाते हैं बहुत ही मज़ेदार होते हैं। तो इसको एक से दो मिनट हम इस तरह चमचा भी चलाते रहेंगे, साथ पकाते भी रहेंगे। और इसकी बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है और जायका भी बहुत अच्छा सा बन गया है। इसको डिश आउट कर लेते हैं। और ये मैंने डिश आउट कर ली है और देखिए क्या ज़बरदस्त हमारी chutney रेडी हो गई है। आप इसको momos के साथ खाएं तो बहुत मज़ा आएगा। आप इसको बना के रख सकते हैं, जब आपका दिल करे आप momos बनाएं और आप इसको निकाल के खा लें। तो दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।